हे व्हाट्सअप गाइस कैसे हो आप लोग? Mohammad amir पाकिस्तान के ज़बरदस्त क्रिकेटर जिन्होंने एकदम से रिटायरमेंट ले लिया है तो अब सोशल मीडिया में ये खबरें फैल रही हैं कि Mohammad amir IPL खेलना चाहते हैं। जैसे आपको याद होगा, पाकिस्तान के एक्स क्रिकेटर अजहर महमूद ने खेला था IPL किंग्स इलेवन पंजाब के लिए कुछ सीजन खेले थे। इनके पास ब्रिटिश नेशनलिटी थी, जिसके बाद ये IPL के लिए एलिजिबल हो गए थे। तो Mohammad amir ने भी ब्रिटिश ब्रिटिश नागरिकता ब्रिटिश नागरिकता के लिए अप्लाई कर दिया है और कुछ ही दिनों बाद इन्हें ब्रिटिश की नागरिकता मिल जाएगी। तो उसके बाद Mohammad amir एलिजिबल हो जाएंगे IPL के लिए। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है, Mohammad amir IPL खेल पाएंगे या नहीं खेल पाएंगे? आपको पता होगा पाकिस्तान के एक और क्रिकेटर थे जिनका नाम है इमरान ताहिर, उनके पास दोहरी मतलब दो डबल नेशनलिटी थी, पाकिस्तान की भी थी और साउथ अफ्रीका की भी थी, तो वो IPL खेल रहे थे। तो ऐसा ही कुछ रूल अप्लाई हो सकता है Mohammad amir को लेकर। अब ये पता नहीं कि Mohammad amir को कितनी जल्दी ब्रिटिश नेशनलिटी मिलती है या उन्हें मिल चुकी है, इसके बारे में अभी कुछ भी पता नहीं है। पता तभी चलेगा जब ये मेगा ऑक्शन के लिए अप्लाई करेंगे, जो जल्द ही होने वाला है। तो दोस्तों, आपको पता होगा Mohammad amir ने international cricket से 28 साल की उम्र में रिटायरमेंट लिया है। आपको बता दूं कि अभी जो टी नटराजन है, उन्होंने 29 साल की उम्र में international cricket में डेब्यू किया था और Mohammad amir ने 28 साल में international cricket से रिटायरमेंट ले लिया है। Mohammad amir पाकिस्तान की तरफ से बहुत कम उम्र में इंटरनेशनल टीम में आ गए थे, तो ये बहुत लकी थे, मतलब इनके अंदर कुछ टैलेंट था जिस वजह से पाकिस्तानी टीम में बहुत जल्दी आए थे। Mohammad amir का आपको एक ही स्पेल याद आता होगा जो ज़बरदस्त स्पेल India के खिलाफ टी ट्वेंटी चैंपियंस ट्रॉफी 2017 के फाइनल में किया था इन्होंने, और India टॉप ऑर्डर पूरी तरह इन्होंने उड़ा दिया था और जिसके बाद पाकिस्तान चैंपियन बन गया था। तो चलिए दोस्तों, इनके स्टैट्स देखते हैं। सबसे पहले इन्होंने 36 टेस्ट मैचेस में 119 विकेट लिए हैं, 30 की बॉलिंग एवरेज से, मतलब हर 30 बॉल के बाद इन्होंने विकेट लिया है। इकसठ ओडीआई मैचेस में इन्होंने लिए हैं इक्यासी इक्यासी विकेट, लगभग 30 का एवरेज। उनचास टी ट्वेंटी मैचेस में इन्होंने लिए हैं 59 विकेट। तो दोस्तों, इनके स्टैट्स तो ये नहीं बताते हैं कि ये बहुत बड़े बॉलर थे, लेकिन आपको पता है कि स्टैट्स और जो प्लेयर परफॉर्मेंस रहती है वो बिल्कुल भी अल, बिल्कुल ही अलग चीज़ रहती है। मतलब जैसे कोई प्लेयर, एक बॉलर प्रेशर बना रहा है और दूसरे बॉलर को विकेट मिल गए। हालांकि ये बड़े मैच के प्लेयर थे, लेकिन चैंपियंस ट्रॉफी के फाइनल के बाद इनकी इतनी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं नहीं रही, लेकिन वर्ल्ड कप 2019 में इन्होंने पाकिस्तान की तरफ से ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दिया था। इन्हें टीम में सेलेक्ट भी नहीं किया था और एक अद्भुत तरीके से ये टीम में आए और उन्होंने ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दिया। तो दोस्तों, अभी ये टी टेन लीग जो दुबई में होने वाली है, यूएई में होने वाली है, उसमें पुणे डेविल से ये खेलेंगे। और अब इन्होंने क्लियरली बोल दिया है कि मैं जितनी भी दुनिया में लीग होंगी उनमें मैं खेलूंगा। मतलब आपको पता है मेजर लीग होती है IPL, Pakistan super league, Big Bash, Bangladesh Premier League, CPL, West Indies Premier League, ये मेजर लीग होती है। इसके अलावा अब लंका प्रीमियर लीग भी आ गई है, यूएई में भी होती है। अभी कुछ दिन पहले अफ़गान, अफ़गानिस्तान प्रीमियर लीग भी हुई थी, आपको याद होगा। और यहाँ तक कि साउथ अफ्रीका में भी लोकल्स लीग होती हैं और बहुत सारी लीग इसी तरह की होती है। कनाडा प्रीमियर लीग भी आई थी कुछ दिन पहले, आपको याद होगा। हांगकांग में भी एक लीग होती है। तो ये उन सब लीग के लिए परफॉर्म मतलब खेलेंगे। तो दोस्तों ये हो सकता है कि Mohammad आमिर IPL खेलें, आपको पता होगा, मैंने आपको बता दिया क्राइटेरिया। ये अजहर महमूद की तरह क्वालिफाई कर सकते हैं IPL में, अगर इनके पास इंग्लैंड का पासपोर्ट हो, ब्रिटिश पासपोर्ट हो, तो ये क्वालिफाई कर सकते हैं। लेकिन अब ये पता नहीं कि इन्हें कोई टीम खरीदती है या नहीं खरीदती। यहाँ पे फैंस तो काफ़ी एक्साइटेड हैं, बोल रहे हैं कि आरसीबी को, आरसीबी जो रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर विराट कोहली के कैप्टनशिप में जो टीम है उसे IPL में Mohammad आमिर को पिक करना चाहिए अगर ये अप्लाई करते हैं। ऐसा नहीं है कि इनको डायरेक्टली खेलना पड़ेगा, पहले आपको अप्लाई करना पड़ेगा, फिर उसके बाद आप पर ऑक्शन में बेटिंग होगी, बेटिंग होने के बाद आपको सेलेक्ट किया जाएगा। तो आप समझ सकते हैं दोस्तों, Mohammad आमिर के पास अगर ब्रिटिश नेशनैलिटी है तो ये अप्लाई कर सकते हैं IPL के लिए। और हो सकता है कि ये पाकिस्तानी टीम में फिर से वापस चले जाएं, क्योंकि पाकिस्तानी क्रिकेटर्स शाहिद अफरीदी ऐसा कुछ कर चुके हैं, रिटायरमेंट लेने के बाद फिर से अपना रिटायरमेंट वापस देते हैं और फिर टीम में चले जाते हैं। तो अब आपको क्या लगता है comment बॉक्स में ज़रूर शेयर करें। Mohammad आमिर पाकिस्तान के एक बड़े बॉलर थे, लेकिन स्टैट्स वो नहीं बताते हैं, लेकिन डेफिनेटली बहुत बड़े बॉलर थे। तो दोस्तों प्लीज़ comment बॉक्स में ज़रूर शेयर करें आपको क्या लगता है, और बताएं कि IPL में आप इन्हें देखना चाहते हैं या नहीं।